पूछना है तो पूछिए फिर one-to-one भी करेंगे आप तो फिर आपके ओपर एक कुछ सवाह कर लिजे फिर one-to-one कर लिए आप पूछिए जो पूछना है पूछिए जो पूछना है लेकिन क्या लगता है कि आपकी पार्टी में चुपने से तरफ्रदेश के मुसलमानों में क क्योंकि उतरफ्रदेश में बीजे पी के 37% MLS के ओपर क्रिमिनल चार्जिस हैं और खुद उतरफ्रदेश के मुख्यमंतरी ने अपने ही खिलाफ एक केस को विट्रॉआ कर लिया क्रिमिनल केस को और दूसरा उन्हें एक केस में अप प्रॉस्यकूशन की जाज़त नहीं दी तीसरा ये है के बीजे पी के पास मद्यपरदेश से उनके एक सांसद है जिनका नाम आपको याद होगा प्रगिया ठाकूर है जिन्होंने गोटसे की तारिफ की और हेमन करकरे को शराफ दिया था बद्धूआ दी थी तो हमारा मानना ये है के और फिर उतर परदेश के आप सवाल कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को ये बताया गया के उतर परदेश में यूपी यूगी सरकार ने सेवेंटी सेवन क्रिमनल केस साथ बीजे पी के लीडर जिसमें मौझूदा भी प्रेजेंट एमेलेज हैं जो मु मैं इसका इंकार नहीं कर रहा हूं मगर एलेक्टरल लॉग के तहद वो अभी एलेक्शन लड़ सकते हैं अगर कोर्ट उनको कुछ फैसला देता है तो जब यखिन हैं देखेंगे मगर अभी तो कोर्ट फैसला नहीं दिया है और जिस तरह दूसरों पर भी क्रिमनल केसिस है इन पर भी क्रिमनल केसिस है इनोसेंट अंटल प्रोवन गिल्टी मगर होता क्या है कि अगर किसी का ना मतीख हो गया या मुखतार हो गया तो गिल्टी अंटल प्रोवन इनोसेंट का मामला हो जाता है ये फरण है पुरसी जब लिदी आजम कान तर अंसारी और अधिक हैमत क व्हारी करने वाली कास करने वाली है? किया केना चालोदे आरे. भालाम इतने साल ने किया कहती है? प्रिज़ेंट सावर भाई हैं सिटी प्रिज़ेंट भी या बैठे हैं और पूरे हमारे जिबदार पार्परेटर्स भी है तो सबसे पहले तो हम यहां पर आकर अपने जो हमारे कॉर्परेटर्स हैं उनसे मलाखाद करके उनका शुक्रियादा कर रहेंगे और अभी अधिया जिल सावने अपने ओपनिंग रिमार्क्स में यह बताया कि हम लोग आने वाले आज से बारा तेरा महीने के बाद जो विदान सभा के चुना होंगे गुजरात में उसमें मायन पार्टी इस सालेगी कितरे सीट पर लड़ेगी यह सावर भाई टाय करेंगे मगर हम पुरी ताकत के साथ मुकाबला करेंगे हमारा बहुत से एसमेले सीट को सावर भाई रिडिटिफाई भी किया और वहां पर हम अपने संकर्ठन को मजबूत कर रहे हैं और आज हम सुबा में थोड़ देर के लिए दो दर्यापूर विद्धान सभा के दो मुकामात पर जाकर वहां के जिम्मेदार लोगों से मुलाकात भी किये तो यह तैयारी चल रही है आपने कोई एक फिगर्फिक्स किया है कि पच्छी सीथ पचास सीथ या इससो बायासी सीथ पे गजड़ेंगे अभी मैडम के सवाल के जाब में कहा कि कितने विद्धान सभा की सीथ पर गड़ेंगे इसका फैसला हमारे गुजराद यूनिट के सदर साबिर भाई और हमारे जिम्मदार करेंगे और जिए वो हो जाएगा तो आपको बताएंगे मर्ग विद्धान सभा बड़ी ताखत के साथ लड़ेंगे जरूर प्रूठ के लाग नगके जिए जड़ी फार जोर ज्टकी नहीं खड़ा करेंगा बड़ी वी ओट आपको सब्गा लेजा है ना क्योंने ले लेना ओड आपको हर ओटर का ओड हासल करना आपको तौ यखिनन खड़ा करेंगे और महराष्टरा में हम election लड़े जारकंड में लड़े भिहार में लड़े तिलेंगाना में लड़ते हैं करनाटक में लड़ते हैं अब यूПी में लड़ेंगे दूसरी मलतबा NOW यखीन सब समाच के लोग हम से वाबसता हैं उनको टिकेट देंगे, उनके लिए हम महिनत करेंगे, कोशिश करेंगे. यू कहा जा रहा है कि वोड कालराइसेशन के लिए आप लोग आये हैं और खासों से जिस्ट तीन एमिले हैं गुजरात में मुस्लिम, अब वह भी नहीं बचेंगे अगर आप लोगो हैं। तीन क्यूं बचेंगे खाली हैं। वो बुलते ना कहावत क्या है कि नाश्ता जाने तो आंगन तेड़ा। तो ये हर जगा जहां में जाता हूं तो इनको लगता है मुस्लिमोड। कभी ये तो बता दो कि भाई तुम हार क्यों रहे गुजरात में। तुम मुस्लिमोड की वज़े से हार रहे हो या नौन मुस्लिमोड की वज़े से हार रहे हो। तुम्हारा एक भी सांसद नहीं जीता दोजार उनीज के पार्लिमेंट एलेक्शन में और फिर आपको ये बात बोलने भाग कैसे आसल है। तो ये चलता है ये लोग बोलते रहते हैं सांब। नहीं अभी तो हम एटीम हो चुके हैं थोड़ा डिवलप्मेंट हुआ है तो एटीम हो चुके हैं और इनके लीडर जिनका नाम राहूल गांदी है वो अपनी आबाई सीट अमेठी में हार गये। कैसा हारे। अगर इनको थोड़ा समझ है तो बता दें क्यों हारे। वहां तो मारा कैंडेट नहीं था। इतनी बड़ी सीट अपने उर्वजों की हार गये। और वाइनाट से जीटते हैं वहां पे इसलिए के वहां पर 35% की खरीब माइनौरिटी ओर था। तो वहां जीट जाते हैं। तो अब यह इनको कैसा है ना के हमको देखते की उनको टीम याद आती है। इनको B टीम कभी A टीम कभी ओट कटवा। तो खैर कोई बात नहीं हमको इससे परवा नहीं करती। जनता देख रही है, अवाम देख रही है और इसका फैसला करें। आप इसका फैसला साबर भाई करेंगे, हमारे गुजराद की यूनिट के जिम्म दारान करेंगे और आपको बताएं। गोजी साब एक आरूप ये लगता है कि जहां पर वेसी जाते हैं वाहां पर बीजेपी को कम्यूरिजन की राजिपी करने हैं आसाली हो जाता है। अच्छा। हाँ अच्छाद में जो शिवसेना के अमपी बहुरा है, वो 21 साल के शिवसेना के अमपी था। ये सब लोग, बड़े लोग, बहादूर लोग तो नहीं हरा पाए, हम कमज़र लोग हरा दिये हैं, शिकस दे दिये हैं। अब उसका जिम्हेदार कौन है? दूसरी बात ये है, कि 2019 के पार्लिमेंट के चुनाओं में हम लोग सिर्फ तीन पार्लिमेंट की सीट पर लड़े, हैदराबाद, महदराबाद के अवाम का शुक्री अदा करता हूग, हमने बीजेपी को हरा है, दूसरा औरंगाबाद, शिवसेना को शिकस दी, और बिहार म किशन गंज, जहां पर हमारे मौजूदा MLA और स्टेट प्रेज़ेंट अफ्तर लिमान को तीन लाग ओट मिले, जेडियू को तीन लाग पच्चीस, कॉंग्रेस को तीन पचास, तो पर तीन सीड़ अगर में लड़ता हूँ, तो बीजेपी तीन सो जीत जाती है, तो अगर में दस-पंद्रा लड़ों मा तो क्या बीजेपी पूरे पांसो जीत जाएगी, क्या? कौन सी दुनिया में रहते हैं लोग? वे आप ही के गुजरात के MLA कॉंग्रेस के, वो बीजेपी में भाग गए, तो मुझसे पूच कर गए थे क्या? करनाटका में भाग गए, हर जग लेकिन हम बीजेपी के खिलाफ है, कौन के रहे बीजेपी खिलाफ नहीं है, पार्लिमेंट मौना रिकार्ड है, पार्लिमेंट में लौफुल एक्टिविटिस प्रिवेंशन एक का बिल आया गया, जिसमें दिल्ली में बैटकर एक NIA का इंस्पेक्टर, एमदाबाद में कि किसी भी एक शक्स को टर्रिस लिख देगा, उस बिल की ताहिद कांग्रेस की, अमिर शाह बिल मूफ किये 2019 में, कांग्रेस ने उसकी ताहिद की, राजे जवामें उने ताहिद की, कौन कम्यूरिजम को बढ़ा रहा है, बढ़ा दे रहा है, तो यह हकीकत है, इनका रहें आपको, तो इससे कोई, मुझे कोई फरख ने पड़ता, जितने ऐलिगेशन लगाना लगाई है, हमको कोई फरख नहीं पड़ता, मैं तो मेरी चावडी मोटी हो चुकी है, और लगाई है, हम मुखाबला करेंगे, फेस करेंगे, इनको पुछने लिए नहीं पुछे तो वो अपाजान क्यों बोलते हैं, फिदाजी बोलना चाहिए था ना उनको, अपाजान क्यों बोलते हैं, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं, डॉक विजिल पॉलिटिक्स, और उन्हों जो किताब अपना रिकार्ड बताए लिए, जूट है वो, 33 lakh unemployed youth का नाम पॉर्टेल पर हैं, 2020 February में उनका मंत्री विधान सवा में खड़े होकर कहा, कि 33 lakh unemployed youth के नाम हैं, जिनको लॉबरी की ज़र्वाद है, CMI का data है कि 10% unemployment rate है उतर परदेश में, अब गंगा के पानी के पर लाशें तीर रही थी तो दुश्टिक्रन था क्या वो, अक्सिजन नहीं मिल रहा था तो अब दुश्टिक्रन था, नदी के किनारे लोगों को लगड़ी नहीं मिली अपने वालिट को, अपनी मा को, अपने भाई को, बेटे को जलाने के लिए, अन्तिम संसकार करने के लिए, तो जमीन में दफनागी तो कुट्टे लोजकर खा रहे थे, तो क्यों दुश्टिक्रन दिराए नहीं दी थी हो, कौन सी बात कर रहे हो, तो ये इनका रिकॉर्ड है, योगी के रिकॉर्ट कार्ड में पढ़ा हो उसको पुरा, हम योगी से ये पूछना चाह रहे हैं कि प् दो हजार सत्रा अठारा, अठारा उन्नीस, उन्नीस बीस, बीस अकीस में एक घर बताओ मुसल्मान का, एक घर स्रिफ, संक्षन चोड़ एक घर जो तुम नहीं दिया बताओ में। हाइस्ट इलिट्रसी रेड्ट उत्तरपर देश में मुसल्मान का है, हाइस्ट पांच साल और पंदरा साल के दर्म्यान मुसल्मान का ड्रॉप आउट रेट है, सिक्ट्टी, नैंशिक्टी परसंड खरीब है। उत्तर परदेश में दो परसंट मुसल्मान ग्रेजुट होता है क्या बात कर रहे हैं और उत्तर परदेश का जो इतना डेवलप्मेंट का रिकॉर्ड बता रहे हैं आपको मालू चार लाग बच्चे पूरे भारत में यह हमारे वोमन इंड चैनल मेलफेर मिनिस्ट्री मुहतर रिकॉर्ड है बताईए आप यह तो गॉर्णमेंट का डेटा है जितने खरीब चौदा सो डॉक्टर्स के विकेंसीज हैं पार्लिमेंट में जो आप बिया गए दोजार ननीस में इन पीएसीज में तो यह इनका रिकॉर्ड है कि साड़े चार सान में कोई तग्या नहीं बाबा यह समझते हैं कि हम लोग सब थम्जब हैं हम पढ़ते हैं थोड़ा बोट उतना ने उनकी तरह खाबिल नहीं है वो थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं अभी तूर्ण करना है तो सूच लिए फिर देर नहों जाए बोद भूश लिए भूश लिए भूश लिए है कि क्या वो जूट कहा था उन्होंने के विजे रुपानी ने कोविट में अच्छा काम किया था पिर यहां पर आप ही के कोई जर्रलिस्ट ने लिखा तो उसको 120 भी लगा दिया गया उसके उपर अमिशा साब को जौब दिनाए कि जब आप तो उसको सेटिफिकेट दे दिये थे रुपानी साहब को कि बहुत गहर मामली काम किया पिर क्यों हटा है उसको अच्छा हटाने के बाद जो बीजे पी की तरफ से सेलेक्टिव लीग किया गया कि रुपानी को हटाने का मकसद य बट जब हो मिनिस्टर और अमेश्याद तो जुजराद के बहुत बड़ा नेता है उनका अहमदाबाद के उनका यहां के सांसत भी है तो उनको जब वो खुद सर्टिफिकेट दिये उस गुण को उटा दिये तो नहीं मालूं क्या चक्ता रही है तीक है